Hello everyone, this is your Vicky Singh. मैं आपका स्वागत करता हूं बच्चों Arise Academy में। गाइस, मैं आपके लिए एक नया चीज लेके आया हूं जो है बोर्ड इंपॉर्टेंट, बोर्ड एग्जाम में सबसे इंपॉर्टेंट चीज, वो है आपके पूरे के पूरे मार्क्स कैसे है। मैं हालांकि पूरे 40 मार्क के बारे में तो नहीं बताऊंगा, बट जो 30 मार्क्स है, 40 आउट ऑफ 30 मार्क्स मैं आपको एग्जैक्टली बताऊंगा कौन से क्वेश्चन आने की प्रोबेबिलिटी सबसे ज्यादा है। ठीक है, तो आप एकदम ध्यान से इस वीडियो को देखना और जो क्वेश्चन मैं आपको बोलूं, जो मैं आपको टॉपिक बोलूं, आज से उसकी तैयारी करना शुरुआत करो बच्चों। इसके अलावा और बाहर का कुछ नहीं आ सकता है। क्वेश्चन चेंज हो सकता है, मतलब टॉपिक वही रहेगा बट क्वेश्चन की वैल्यू चेंज हो सकती है। तो बच्चों एकदम ध्यान से उसे देखना और स्टार्ट कर देना वन बाय वन। 30 मार्क्स कहीं नहीं जाने वाले, 30 मार्क्स आपकी गारंटी आपको आएंगे। ये आप वीडियो पूरा फर्स्ट से एंड तक देखना और सारे क्वेश्चन को कलेक्शन करके आप उसकी प्रैक्टिस में लग जाओ। ठीक है, तो चलिए मैंने आपको यहाँ पे 40 मार्क्स का पूरा ब्यौरा बता दिया है कि 40 मार्क्स में कैसे आपके क्वेश्चन पेपर को सेट किया जाता है। तो ये एक स्टैंडर्ड फॉर्म है। जैसे क्वेश्चन नंबर 1 का ए जो आएगा वो 4 मार्क्स का आएगा, जिसमें फिल इन the blanks होगा। और ये फिल इन the blanks में कोई गारंटी नहीं ले रहा हूं, ये कहीं से भी आ सकता है, पूरे पूरे चैप्टर में से कहीं से भी, चाहे वो लीनियर इक्वेशन हो, क्वाड्रेटिक इक्वेशन हो, या प्रोबेबिलिटी हो, फाइनेंशियल प्लानिंग हो, स्टैटिस्टिक्स हो, कहीं से भी क्वेश्चन आ सकता हो, अर्थमेटिक प्रोग्रेशन हो, कहीं से भी आ सकता हो। तो इसकी तैयारी आपको करनी कैसे, टेक्स्ट बुक में फिल इन the blanks के जितने भी एक्सरसाइज में क्वेश्चन है, जितने भी आप वो पहले से तैयारी कर लो। उसके अलावा और क्या आ जाएगा उसकी कोई गारंटी नहीं है, बट आपके कंसेप्ट क्लियर होंगे तो आप पूरे के पूरे 4 मार्क्स ले सकते हो। याद रखना क्वेश्चन नंबर 1 का बी, 1 का जो बी होगा इसमें आपको बोला जाएगा कि सॉल्व ऑल 4, मतलब 4 क्वेश्चन आपको दिए रहेंगे, 1 1 1 1, एक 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 मार्क्स का, और वो चारों क्वेश्चन आपको यहाँ पे सॉल्व करना है, मतलब कोई ऑप्शन नहीं है उसमें, 4 के 4 क्वेश्चन आपको सॉल्व करना है। बच्चों मैंने यहाँ पे बताऊंगा मैं आपको कि वो 4 क्वेश्चन कौन से आने वाले, पहले ये देख लो, पहले ये देखने के बाद मैं one, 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 one by one आपको बताने वाला हूं। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 2 का ए, ये क्वेश्चन में आपको एक्टिविटी बेस्ड क्वेश्चन आएगा, जिसमें आपको 2 क्वेश्चन सॉल्व करना है। इसमें भी कोई ऑप्शन नहीं है, हालांकि दोनों क्वेश्चन दो दो मार्क्स के, मतलब 4 क्वेश्चन आपको सॉल्व करने होंगे उसमें। क्वेश्चन नंबर 2 का बी, एनी फोर, एनी फोर आपको सॉल्व करना है उसमें। या हो सकता है आपके 5 क्वेश्चन हो, उसमें से आपको 4 क्वेश्चन सॉल्व करना है। एग्जैक्टली वही क्वेश्चन सॉल्व करो जिसको आपको आंसर लगे कि हाँ मैं इसका आंसर निकाल सकता हूं। आप में उसमें आपको डायरेक्ट उसमें 8 मार्क्स मिलेंगे, मतलब हर क्वेश्चन 2 मार्क्स का। चलिए क्वेश्चन नंबर 3 का ए, इसके बारे में बात करता हूं। सॉल्व एनी वन, मतलब 2 एक्टिविटी होगा, उसमें से कोई एक एक्टिविटी आपको सॉल्व करना होगा। एक्टिविटी याद रखना, एक्टिविटी को एक्टिविटी बेसिस टाइप ही सॉल्व करना। हालांकि प्रॉपरली आप पूरे या आप रफ में सॉल्व कर लो, उसके बाद आप डायरेक्ट वैल्यू पुट कर लो, आपको उस एक्टिविटी को सॉल्व करना है। 3 मार्क्स का एक क्वेश्चन, हालांकि उसमें 2 क्वेश्चन हो सकता है, उसमें से आपको कोई एक सॉल्व करना है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थ्री का बी, इसमें देखिए सॉल्व एनी टू, मतलब इसमें एक क्वेश्चन कितने मार्क्स हो गए बच्चों, एक क्वेश्चन हो गया है तीन मार्क्स का, थ्री मार्क्स का वन क्वेश्चन। इसमें से आपको कोई दो क्वेश्चन सॉल्व करना, मतलब होंगे कितने क्वेश्चन, हो सकता है तीन क्वेश्चन हो, हो सकता है चार क्वेश्चन हो, कोई भी दो क्वेश्चन सॉल्व करना है, तीन हो या चार हो, डजंट मैटर, आपको कोई दो क्वेश्चन सॉल्व करना है, दोनों क्वेश्चन थ्री प्लस थ्री मतलब तीन तीन मार्क्स के दो क्वेश्चन होंगे, टोटल हो जाएंगे छह मार्क्स। उसके बाद आते हैं सबसे बड़े क्वेश्चन में सॉल्व एनी टू, मतलब हर क्वेश्चन चार मार्क्स का है। याद रखना ये क्वेश्चन छूटना नहीं चाहिए, ये पूरा बड़ा मार्क्स है, मतलब पूरे एग्जाम में, पूरे ये पेपर में सबसे बड़े मार्क्स का क्वेश्चन फोर फोर मार्क्स का होगा, इससे ज्यादा कुछ होगा नहीं, मतलब आपको ये क्वेश्चन कोई भी हालात में छोड़ना नहीं है। तो देखिए दो क्वेश्चन आपको सॉल्व करना होगा, दोनों क्वेश्चन फोर प्लस फोर मतलब आठ मार्क्स के दोनों क्वेश्चन है, याद रखना। लास्ट में जब पेपर आपका एंड हो रहा है, ये पेपर में आपको देखना है कि सॉल्व एनी वन, मतलब कोई एक क्वेश्चन तीन मार्क्स का होगा, हालांकि उससे पहला वाला आपका चार मार्क्स का होगा, जिसमें दोनों दो क्वेश्चन सॉल्व करना हो सकता है, उसमें तीन क्वेश्चन हो आपके पास, आपको दो क्वेश्चन सॉल्व करना है बच्चों। यहां पर ध्यान रखना, यहां पे क्वेश्चन नंबर फाइव में आपको कोई एक क्वेश्चन सॉल्व करना है और वो जो क्वेश्चन है थ्री मार्क्स का होगा, याद रखना। ये पूरा ब्यौरा आपने आपको दे दिया कि फोर्टी मार्क्स का पेपर कैसे बनेगा, आपके एक मार्क्स भी जाना नहीं चाहिए, इसलिए वन बाय वन सारी चीज को देखिए कि कौन से क्वेश्चन में कौन सा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होगा, मतलब क्वेश्चन नंबर वन में मुझे क्या पढ़ना है, किस पे ज्यादा फोकस करना है, टू में किस पे फोकस करना है, थ्री में किस पे फोकस करना है। ये हालांकि आप सब एक साथ लेके बैठते हो, आप शायद कंफ्यूज होता है, आपको प्लानिंग नहीं समझ में आ रही है, मैं आपको प्लानिंग बनाने का मौका देता हूं, आप पूरे प्लानिंग के साथ पढ़िए। पहले मैं जितना बोल रहा हूं उतना पहले कवर करो, उसके बाद आपको एक्स्ट्रा पढ़ना ही है। हालांकि ऐसा नहीं कि सर ने जितना बोला उतना ही करना है, नहीं बच्चों, इस पे आपको फोकस करना है, इस पे आपको ध्यान देना है, मतलब इसमें आपको फोर्टी में से थर्टी मार्क्स का क्वेश्चन कहीं नहीं जाएगा। तो याद रखो थर्टी मार्क्स लाने के लिए आपको वन बाय वन सारी चीज पढ़नी होगी। पहले मैं वन बाय वन क्लियर करता हूं कि क्वेश्चन नंबर वन का ए मैंने बोला कहीं से भी आ सकता है, इसकी कोई गारंटी नहीं है। आपको करना क्या है, एक्सरसाइज के पीछे जाकर सारे फिल इन द ब्लैंक, सारे मल्टीपल चॉइस सॉल्व कर लो। वो अगर आता है ना, ऐसे नहीं रट्टा मारना है, आपको कंसेप्ट क्लियर है तो आपको कोई भी क्वेश्चन आ जाए आप सॉल्व कर सकते हो, बात तो सही है। क्वेश्चन नंबर वन का बी, इसमें बच्चों आपको क्या सॉल्व करना है, चार क्वेश्चन, चार ही दिए हैं, चारों सॉल्व करना है। एक क्वेश्चन एक मार्क का, आपको पूरा लेकर बैठना नहीं है, आप पहले इस पे फोकस करो। मतलब वन मार्क्स के बारे में बात करता हूं मैं, क्वेश्चन नंबर वन का बी, ध्यान दो बेटा, क्वेश्चन नंबर वन के बी में आपको किस पे किस पे ध्यान देना है। सबसे पहले डिटर्मिनेंट, क्या देना है, डिटर्मिनेंट। डिटर्मिनेंट आपको पता है फर्स्ट चैप्टर में ही है, डिटर्मिनेंट सॉल्व कर लो बेटा। डिटर्मिनेंट अगर सिंपल कोई डिटर्मिनेंट आ जाए जैसे टू थ्री फोर फाइव, आप तो इजीली सॉल्व कर सकते हो। हो सकता है रैशनल में भी आ जाए four upon five, three upon two, two upon three, four upon nine, ऐसे भी आ जाए, इसको भी सॉल्व कर लो। क्या करना क्या है, दोनों का तो क्रॉस मल्टीप्लाई करना है और दोनों के बीच में सब्ट्रैक्ट करना है। डिटर्मिनेंट हो सकता है रूट का क्वेश्चन आ जाए, रूट टू रूट थ्री ऐसा कुछ आ जाए, तो आपको ऐसा नहीं कि सर ने डिटरमिनेंट बोला तो आप इजी वाला सॉल्व कर लो, ऐसा नहीं बच्चों, उस, उससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन है, जो क्वेश्चन आपको हार्ड लग रहा है पहले आप उससे सॉल्व कीजिए। जो आपको लग रहा है कि आपके इधर रॉन्ग होने के चांसेस है, उसका आप प्रैक्टिस करना शुरुआत कर लो। तो डिटरमिनेंट आपको एनी how करना है, डिटरमिनेंट सॉल्व करना है। उसके बाद solve Cramer find x and y, याद है क्रैमर रूल, क्रैमर रूल आपको यूज करना है, d x d y d z, और हालांकि आपको डी जेड नहीं है, डी एक्स डी वाई और एक्स एंड वाई और डी, याद रखो बच्चा कोई भी आ सकता है, आपको निकालना क्या है एक्स एंड वाई। ये वेरिएबल चेंज हो सकता है, वेरिएबल ए एंड बी भी हो सकता है। आपको फॉर्मूला याद है, आपको सारे कंटेंट याद है, आपको पता है मुझे कहां पे क्या रखना है, एक्स और वाई कैसे डिवाइड करके मुझे सॉल्व करना है। बेटा सॉल्व करना स्टार्ट कर लो। उसके बाद simultaneously find x plus y. अब ये क्वेश्चन में मैं थोड़ा आ जाता हूं, एक्स प्लस वाई साइमल्टेनियस जो हमने, जो हमारा फर्स्ट एक्सरसाइज है, है ना, फर्स्ट एक्सरसाइज में हम साइमल्टेनियस में एक्स एंड वाई निकालते हैं, मतलब सेपरेटली आप एक्स निकाल लो और वाई निकाल लो। मैं इसकी बात कर ही नहीं रहा हूं, मैंने आपको बोला कि एक्स प्लस वाई मतलब आपको क्या करना है, जैसे मेरा कोई एग्जांपल आ जाए two x plus three y plus is equals to nine, ठीक है, and three x plus four y is equals to eight, तो आपको यहां पे जो सब्ट्रैक्ट करके जो वैल्यू मिलेगा, अब ये तो मैंने रैंडमली एग्जांपल ले लिया है, आपको समझो ऐसा वैल्यू मिलता है कि four x plus eight y is equals to eight, अगर ऐसा कुछ, ये आप क्वेश्चन छोड़ दो, आपको ऐसा मिलता है ऐड सब्ट्रैक्ट करके। ऐड कब करना है सब्ट्रैक्ट कब करना है वो आपको पता है ना। ऐड कब करना है जब दोनों का साइन क्या हो, अपोजिट हो। सब्ट्रैक्ट कब करना है जब दोनों का साइन एक हो, मतलब या तो माइनस माइनस हो या तो प्लस प्लस हो, वो आपको मैंने सिखाया। अब यहां पे जो आप करोगे ना पहला स्टेप, तो आपको ऐसा लगेगा कि सर ये जो है four x plus eight y is equal to eight है ना, इसको मैं अगर फोर से पूरा डिवाइड कर दूं तो बात बन सकती है। तो मैं इसको फोर से अगर डिवाइड करता हूं बेटा तो ये क्या बन जाएगा, कैंसिल हो गया, फोर वन जा फोर टू जा, फोर वन जा फोर टू जा, मतलब हालांकि आपको क्या मिल रहा है बेटा, x plus two y is equal to two, है ना, इज इक्वल्स टू टू। अब यहां पे देखा x plus two y is equals to two, but यहां पे मैंने एक रैंडम एग्जांपल लिया था, आपको क्या मिलेगा पता है, आपका जब आप पूरा सिंप्लीफाइड करेंगे ना जैसे किसी को, मतलब फोर से फोर से फोर से सिंप्लीफाई कर दिया, वैसे ही आपको यहां पे एक ऐसा नंबर मिलेगा जो पूरा का पूरा सिंप्लीफाइड हो जाएगा। मतलब यहां पे टू आने की कोई गुंजाइश नहीं होगी, आपको सिर्फ कंसिडर ध्यान दिया जाएगा इस पे। तो आपको जो वैल्यू निकालना है वो ये निकालना है, मतलब x plus y is equals to क्या आता है वो निकालना है, इसके आगे बढ़ने की जरूरत नहीं है आपको। हाँ, अगर आपको कोई बोले कि x की वैल्यू निकालो या तो y की वैल्यू निकालो, तो आप साइमल्टेनियस का जैसे मैंने आपको सिखाया था वैसे करो, बट बात सिर्फ एक मार्क्स की है ना, इसलिए इतने बड़े क्वेश्चन नहीं देंगे, ठीक है। तो इस पे ध्यान देना है। ये भी देखो x माइनस वाई, ये हम कब करेंगे बताया ना आपको, बताया हुआ था। चलिए अब देखो Quadratic standard form, find the A B C. Okay, ये सेकंड चैप्टर में था जिसमें मैंने आपको बताया था कोई भी क्वेश्चन सॉल्व करने के पहले आपको जनरल फॉर्म में सॉल्व करना पड़ेगा, राइट। पहले उसको जनरल फॉर्म में कन्वर्ट करिए, और आपको हालांकि जो क्वेश्चन वो जनरल फॉर्म में दिया नहीं होगा, जनरल फॉर्म पता है आपको क्या है, a x square plus b x is equal to c, right. ये तो हम कोई क्वेश्चन सॉल्व करते तब, या तो हम ऐसे लिखेंगे a x square plus b x plus c is equal to zero. तो आप जब उसको सॉल्व करोगे ना तो आपको क्या मिल जाएगा, ए बी सी। वो ए बी सी क्या मिलेगा, एक्स स्क्वायर का जो कोएफिशिएंट वो ए होगा, एक्स का कोएफिशिएंट बी होगा और कांस्टेंट टर्म आपका सी हो जाएगा। तो आपको क्या इतना इजी दे देंगे क्या? नहीं, आपको ऐसे मतलब ये होगा कि इक्वल्स टू के साइड पे कांस्टेंट लेफ्ट हैंड साइड पे आ गया, पावर टू का कोएफिशिएंट राइट हैंड साइड पे आ गया। आपको प्रॉपरली उसको जनरल फॉर्म में लाना है, मतलब a x square plus b x plus c is equals to zero. बेटा इस फॉर्म में ले आओ और आप उसको ए बी सी की वैल्यू निकाल लो। हालांकि क्वेश्चन सारे अवेलेबल है, आप उस क्वेश्चन पे जाइए, सॉल्व कीजिए और सॉल्व करते निकालो ए बी सी क्या आ रहा है आपका। एक मार्क्स का क्वेश्चन है, छूटना नहीं चाहिए। जीएसटी, सीजीएसटी, एसजीएसटी, इसका रेट निकालना है। बहुत आसानी से मैंने ये चैप्टर पढ़ाया था आपको। जीएसटी अगर अठारह टक्का है तो सीजीएसटी और एसजीएसटी कितना होगा बेटा, नाइन नाइन, मतलब उसका हाफ हाफ क्या होता है सीजीएसटी और एसजीएसटी। हालांकि कभी क्वेश्चन आ जाए कि पांच सौ रुपए का कोई प्रोडक्ट है, अठारह परसेंट जीएसटी लगा है, तो बताओ उसमें सीजीएसटी अमाउंट और एसजीएसटी अमाउंट कितना है। देखो दोनों में मैंने फर्क बताया था कि रेट और अमाउंट में, रेट मतलब परसेंटेज, अमाउंट मतलब रुपीस। तो अगर अठारह टक्के जीएसटी रेट लगा है तो सीजीएसटी और एसजीएसटी कितना होगा, नाइन टक्का, नाइन टक्का। बात क्लियर है। अगर समझो पांच सौ रुपए का प्रोडक्ट है, अगर मैंने उस पर अठारह टक्का लगा, मान लो सौ रुपए, अठारह टक्के के हिसाब से सौ रुपए जीएसटी आ रहा है, तो सीधी बात है बच्चों सीजीएसटी कितना आ गया पचास रुपए, एसजीएसटी कितना आ गया पचास रुपए। यही निकालना है। हो सकता है आपको रेट निकालने बोले या हो सकता है आपको रुपीज निकालने बोले, दोनों पे ध्यान देना है बेटा, दोनों पे ध्यान देना है। उसके बाद सैंपल स्पेस, सैंपल पॉइंट, ये प्रोबेबिलिटी मुझे इसकी बताने की जरूरत नहीं है, बचपन से देखते आ रहे सैंपल स्पेस होता क्या है। सैंपल स्पेस कोई डाई उड़ा दिया या टॉस कर लिया, एक डाई की जगह एक दो टॉस कर लिया, एक डाई और एक टॉस कर लिया। पता है आपको सैंपल स्पेस कैसे निकालना है? सैंपल स्पेस जितना हो गया काउंट कर लो, सैंपल पॉइंट निकल गया, बोलने की जरूरत नहीं है। इतने मेरे बच्चे होशियार है कि सब सॉल्व कर लेंगे। डिस्क्रिमिनेंट, ओ डिस्क्रिमिनेंट आता कहां से? ये तो फॉर्मूला में आता है, मतलब B square minus four A C की वैल्यू निकाल लो। सीधी बात है। हो सकता है कभी कभी बोलेगा नेचर निकाल लो, नेचर का हमने क्वेश्चन सॉल्व किया, रियल है, रूट है, नॉट रियल, हमने कभी सॉल्व किया है यार ना। B square minus four A C, del is equals to B square minus four A C, ये हमें लगता भी कहाँ है, फॉर्मूला मेथड में भी लगता है बच्चों। तो डिस्क्रिमिनेंट आप सॉल्व कर लो, सीक्वेंस आर ए पी और नॉट डिटरमाइन कर लो, मतलब कोई भी सीक्वेंस अर्थमेटिक प्रोग्रेशन है या नहीं, एक मार्क का क्वेश्चन है या नहीं। पूरे सीक्वेंस में देख के आप तीनों सबके बीच का डिफरेंस अगर सेम है, आप क्या बोलेंगे बच्चा, ये मेरा सीक्वेंस अर्थमेटिक प्रोग्रेशन है। ये आपका छुटना नहीं चाहिए। ये टॉपिक पहले कवर करो, उसके बाद एक्स्ट्रा सारे क्वेश्चन करना है, ऐसा नहीं कि नहीं करना है। ये करने के बाद काफी टाइम है आपको, ये करने के बाद वो करना, बट इसके रिलेटेड इससे जितने क्वेश्चन आए पूरे टेक्स्ट बुक में या प्रॉब्लम सेट में, छोड़ो ही मत, ठीक है। एक मार्क्स पक्का, मतलब चार मार्क्स पक्का, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू का ए क्या होता है। तो बच्चों क्वेश्चन नंबर वन का ए, वन का बी कंप्लीट, राइट। अब मैं बात कर रहा हूं क्वेश्चन नंबर टू का ए एंड टू का बी, मतलब दो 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 मार्क्स के क्वेश्चन, दो दो मार्क्स से क्वेश्चन है, तो आपको ध्यान देना है कि कौन सा क्वेश्चन है जो टू मार्क्स में फंसेगा। उसमें दो टाइप के, एक तो क्वेश्चन बेस्ड आएगा और दूसरा एक्टिविटी बेस्ड। तो एक्टिविटी बेस्ड को एक्टिविटी सॉल्व कर रहे हैं, तो कौन सा क्वेश्चन एक्टिविटी में आ सकते हैं, कौन से क्वेश्चन क्वेश्चन वाइज आएंगे, बात को ध्यान रखना। चलिए पहला क्वेश्चन टू मार्क्स का फर्स्ट चैप्टर का, मैं यहाँ पे चैप्टर भी लिख लेता हूं, फर्स्ट चैप्टर का साइमल्टेनियस सॉल्व करो बच्चों। साइमल्टेनियस में एक और एक चीज था, एएसए मेथड, मैंने आपको सिखाया था एएसए मेथड सॉल्व करो, वो पहले कर लो, वो पहले कर लो। 1.4 एक्सरसाइज का साइमल्टेनियस कर लो, और नॉर्मल साइमल्टेनियस आपको करने की जरूरत नहीं। अगर आपने 1.4 कर लिया मतलब साइमल्टेनियस से रिलेटेड क्वेश्चन कुछ भी आ सकता है, नॉर्मल क्वेश्चन भी आ जाएगा जो हम करते थे। दूसरी चीज है एएसए मेथड वाले क्वेश्चन आ जाएंगे, और तीसरी चीज है 1.4 एक्सरसाइज के क्वेश्चन सॉल्व कर लो, जिसमें हम लोग सब्स्टिट्यूट रीसब्स्टिट्यूट मेथड यूज करते थे। मैंने टेस्ट सीरीज में सॉल्व करवाया था क्वेश्चन, याद रखना वो दो मार्क्स का कहीं ना कहीं फंस सकता है, दो मार्क्स में नहीं आया तो तीन मार्क्स में आएगा, आएगा जरूर। तो ऐसा नहीं है कि सर यहाँ पे तो मुझे चार और दो छह क्वेश्चन सॉल्व करना, आपने दस का दस लगा दिया, मैंने दस इसलिए लगाया बेटा कि अगर ये दो मार्क्स में नहीं फंसता है तो तीन मार्क्स में फंसेगा, बट आपको ये टॉपिक करना ही होगा। मोस्टली ये क्वेश्चन दो मार्क्स में ही आते हैं, जो मैंने टॉपिक्स लिखे ये दो मार्क्स में ही आएंगे। मैंने गारंटी लिया थर्टी मार्क्स का, बाकी जो दस मार्क्स है वो मैं आपको लास्ट में बताऊंगा कहां से आ रहा है। पहले ध्यान देख लो, साइमल्टेनियस में जो जो बोल रहा हूं, नॉर्मल क्वेश्चन, एएसए क्वेश्चन और 1.4 एक्सरसाइज के क्वेश्चन सॉल्व मत, सॉल्व करना भूलना मत, ठीक है। एक क्वेश्चन ये होगा फर्स्ट चैप्टर का। दूसरा है फैक्टराइजेशन मेथड। बच्चा ये चैप्टर कौन सा है फैक्टराइजेशन मेथड में? Chapter number two.
क्वाड्रेटिक इक्वेशन में फैक्टराइजेशन मेथड का क्वेश्चन कर लो, दो मार्क्स आ जाएंगे। मैंने पहले स्टार्टिंग से बताते आ रहा हूं, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बेटा। ये सेकेंड चैप्टर में जो फैक्टराइजेशन मेथड आपको सॉल्व करना है। अब कैसे क्वेश्चन है, कितने क्वेश्चन है, तैयारी हो चुकी है आपकी, राइट? करना क्या है, सिर्फ प्रैक्टिस और कुछ नहीं। Find the value of k, find the value of k. ये सेकेंड चैप्टर में देखिए कुछ कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जिसमें वैल्यू ऑफ के निकालना था। एक्स की वैल्यू देते थे कि एक्स की वैल्यू ये है, पुट कर लो, अब के की वैल्यू निकालो। आरएचएस साइड पे कुछ ना कुछ वैल्यू देते थे, तभी तो हम के की वैल्यू निकालने के लिए जितने भी कंटेंट का पूरा सॉल्व कर लेंगे, उसका वहां से यहाँ पे पुट कर लेंगे, और पुट करने के बाद क्या आ जाता है, के की वैल्यू। क्वेश्चन को देखो, सेकेंड चैप्टर में ऐसे क्वेश्चन मिलेंगे, भूलना मत सॉल्व करना, ये सॉल्व कर लो। नेचर ऑफ द रूट, पहले एक मार्क्स में मैंने बोला nature of the root, nature of the root निकालने के लिए b square minus four a c, ये कर लो, डेल निकाल लो, डिस्क्रिमिनेंट निकाल लो। निकालने के बाद आपको नेचर ऑफ द रूट, तीन नेचर ऑफ द रूट है, पता कर लो कौन सा नेचर ऑफ रूट कब अप्लाई होता है, ठीक है। फाइंड एन टी नाइनटीन और टी ट्वेंटी। अब ये देखिए ये फिक्स नहीं है, मैंने क्या लिखा यहाँ पे दिस टाइप के क्वेश्चन, मतलब ऐसे क्वेश्चन आ सकते हैं। अब बोले सर टी नाइनटीन और टी ट्वेंटी नहीं आ रहा है, ऐसा नहीं है, कुछ भी पूछ सकते हैं, बट टर्म्स, कोई भी टर्म्स पूछ सकते हैं बेटा उसमें, कोई भी टर्म्स। अब इसमें मैं आपको बता रहा हूं कैसे होता है क्वेश्चन। क्या फाइंड एन, इसके क्वेश्चन देख लो, आपको मिल जाएंगे, पूरे टेक्स्ट बुक में मिलेगा। Third number, chapter number third, find n question आपको किससे मिलेगा, टी एन के formula, T N is equal to A plus N minus one D. इसमें आपके पास वैल्यू होगा, टी एन की वैल्यू दी होगी, एन की वैल्यू नहीं दी होगी, तब आपको एन कैसे फाइंड आउट करना है क्वेश्चन देख लेना, ठीक है। ये एक हो गया। दूसरा क्या है कि आपको कोई और टर्म बोलेंगे कि एक काम करो टी थर्टी फाइव निकाल लो, और टी थर्टी फाइव निकालने के लिए चाहिए क्या आपको, टी एन का फॉर्मूला, ए चाहिए, डी चाहिए, निकाल लो, कोई भी टर्म्स निकालने आपको बोल सकता है। अगर टर्म्स नहीं बोला तो सम बोलेगा, तो सम का फॉर्मूला लगा देना बेटा। दोनों का खेल तो एक ही चैप्टर में है ना, तो आपको क्या करना है, ऐसे टाइप के क्वेश्चन को प्रैक्टिस करना है। अब मैं आपको एक चीज, छोटी चीज बताता हूं, ये जो एन है इसके थोड़े से वर्ड प्रॉब्लम टाइप हो जाते हैं। कैसे, जैसे बोल देंगे फोर से मल्टीपल वाले, फोर से मल्टीपल वाले दो डिजिट के या तीन डिजिट के ऐसे कितने नंबर से, ऐसे क्वेश्चन है। फाइव से मल्टीपल वाले थ्री डिजिट के कितने नंबर से, तो बेटा पहला नंबर ढूंढना है और लास्ट नंबर ढूंढना है। अब मुझे ये कैलकुलेट करने के लिए क्या करना पड़ेगा, फोर से डिवाइड वाले चीज, जैसे फोर हो गया, एट हो गया, सिक्सटीन, ये पूरा हो गया हमारा फोर से डिवाइड वाले चीजें। पहला नंबर क्या होगा, ए की वैल्यू क्या हो गई फोर, डी की वैल्यू क्या हो गई फोर। आपको पता करना है कि ऐसे कितने नंबर है जो फोर से डिवाइड होते हैं, ऐसे कितने नंबर है जो फाइव से डिवाइड होते हैं, ऐसे भी क्वेश्चन आ सकते हैं। मतलब आपको एन फाइंड आउट करने के लिए कुछ भी पूछ सकते हैं, कुछ भी मतलब टेक्स्ट बुक के जो क्वेश्चन बोल रहा हूं ध्यान से सॉल्व करना स्टार्ट कर दो, ठीक है। इसके बाद ये हो गया फाइनेंशियल प्लानिंग का क्वेश्चन, चैप्टर नंबर फोर। अब इसमें देखिए क्या बोलेंगे, परचेस प्राइस निकालो।
परचेस प्राइस, कोई एक आपको प्रोडक्ट बोलेगा, एक, एक हजार का प्रोडक्ट है और बोलेंगे डिस्काउंट दिया उसमें ट्वेंटी परसेंट, परसेंट डिस्काउंट दे दिया, तो एक हजार का ट्वेंटी परसेंट निकाल लो, ट्वेंटी परसेंट मतलब कितना अमाउंट वो निकाल लो और माइनस कर दो, ठीक है। जैसे समझो एक हजार का ट्वेंटी परसेंट कितना हो गया, दो सौ रुपए, माइनस कर दिया, कितना मिला, आठ सौ रुपए, ठीक है। अब आठ सौ रुपए पे, आठ सौ रुपए पे वो बोला कि अठारह टक्का जीएसटी लग गया है, तो एट हंड्रेड पे एटीन परसेंट जीएसटी मतलब एक्स्ट्रा कुछ अमाउंट हो गया, तो वो एट हंड्रेड प्लस जीएसटी अमाउंट, ये दोनों को ऐड करके आपको क्या निकालना है, परचेस प्राइस। क्वेश्चन सॉल्व कराया बच्चों, ऐसे क्वेश्चन है आपके पास, सॉल्व करना स्टार्ट करो। नंबर, कोई भी अगर दिक्कत है यहाँ पे अवेलेबल हो, मुझसे पूछ सकते हो। नंबर ऑफ शेयर्स निकालो। ओ नंबर ऑफ शेयर्स का मतलब क्या होता है, फाइनेंशियल प्लानिंग का क्वेश्चन है कि अगर मेरे पास हजार रुपए, अगर मेरे पास हजार रुपए और मुझे निक-, पता करना है कि मार्केट वैल्यू में समझो मुझे कोई एक शेयर उठाना है, जैसे समझो एचडीएफसी का शेयर उठा, उठा रहा हूं, दो सौ रुपए का एक शेयर है, तो हजार रुपए में कितना शेयर मिलेगा बेटा? आप बोलेगा सर पांच सौ रुपए, सॉरी आप बोलेगा सर फाइव शेयर मिलेगा। नॉट पॉसिबल, क्योंकि मैंने आपको बोला है कि परचेस करने के टाइम आपको क्या क्या देना होता है, ध्यान रखना, सारा क्वेश्चन सॉल्व कराओ। परचेस करने के टाइम आपको जो जो चीज देनी होती है वो आपको पूरा फॉर्मूला वाइज बताया, और सेल करने के टाइम आपको क्या क्या कट करके मिलने वाला है वो भी आपको बताया। तो परचेस, नंबर ऑफ शेयर, ये आप कैसे फाइंड आउट करेंगे, क्वेश्चन आपका सवाल है। ये दोनों चार फोर्थ चैप्टर का क्वेश्चन है। उसके बाद फिफ्थ चैप्टर में प्रोबेबिलिटी इवेंट। अच्छा, प्रोबेबिलिटी इवेंट मतलब कोई भी इवेंट दे देगा, बोला सिक्का उछाल लो, डाई उछाल लो, एक हाथ में सिक्का एक हाथ में डाई, कुछ भी बोलेगा, इवेंट कुछ भी बोलेगा। आपको इवेंट में खेलना बहुत आसान आता है क्योंकि ये आसान चैप्टर है, और इसके क्वेश्चन एक्टिविटी बेस्ड टाइप भी आ सकते हैं। मतलब ये मैंने बोला था दो, तो ये देखो क्वेश्चन एक होगा फोर मार्क्स का, एक होगा सॉल्व यानी टू, एक कोई दो क्वेश्चन सॉल्व करना जो एक्टिविटी, तो मैं इसी की बात कर रहा था। ऐसे टाइप के क्वेश्चन एक्टिविटी फंस सकते हैं, बट ये नहीं बेटा कि यही आएगा एक्टिविटी, इसमें से कोई भी एक्टिविटी आ सकता है। क्या आप इसमें प्रॉब्लम हो क्या, ये कभी आ गया एक्टिविटी कोई दिक्कत है क्या? नहीं है ना। आपको जब आपने सॉल्व करना आपको आता है तो एक्टिविटी में उसी फिल करना है। तो ऐसे क्वेश्चन मोस्टली एक्टिविटी बेस्ड आते हैं, तो आपको पता है ये आसान चैप्टर है, इजी चैप्टर है, इसके सिर्फ इवेंट से खेलना है, कैसे खेलना थोड़ा प्रैक्टिस कर लो। मीन मोड, तीन टाइप के मीन है, मैंने आपको बताया लास्ट चैप्टर, वो तीनों मीन एक बार प्रैक्टिस जरूर करना। बच्चे क्वेश्चन छोड़ देते हैं, बच्चों को लगता है ये बहुत इजी चैप्टर है, डायरेक्ट एग्जाम में हम धावा बोलने वाले, फिर उसमें क्या होता है कैलकुलेशन मिस्टेक। बेटा एटलीस्ट दो दो क्वेश्चन सारे मीन का, तीन मीन है ना, दो दो क्वेश्चन सॉल्व करो, ठीक है। और दोनों क्वेश्चन में कैलकुलेशन परफेक्ट करो और मीन और मीड मोड से रिलेटेड क्वेश्चन आपको पूरा कंप्लीट करो, जिससे आपके दो मार्क्स फिक्स हो जाए। लास्ट आता है मेजर ऑफ एंगल, कोई बड़ी बात नहीं है, आपको मेजर ऑफ एंगल निकालना है, मतलब सारे एंगल आपको निकालना है। लास्ट चैप्टर के दो क्वेश्चन, मतलब ये लास्ट चैप्टर है, देख लेना, दो मार्क्स के क्वेश्चन है, मतलब मेरे यहाँ पे कितने मार्क्स फिक्स हो गए, आठ और चार, बारह मार्क्स इसी में से है। ये पहले फिक्स कर लो, बारह मार्क्स हो चुका है। बारह मार्क्स में यही क्वेश्चन फंसने वाला बेटा, कहीं जाना मत, बारह मार्क्स अभी हुए, इससे पहले चार मार्क्स हो गए, मतलब यहाँ पे सोलह मार्क्स हो चुका है। मजा तो यहाँ पे आने वाला कि ये कहाँ के क्वेश्चन है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर, उसके बाद क्वेश्चन नंबर थ्री का ए, इसके बारे में बताता हूं। तो क्वेश्चन नंबर टू का ए और बी कंप्लीट हो चुका, जिसमें दो दो मार्क्स के क्वेश्चन थे। अब वो बारी है क्वेश्चन नंबर थ्री का ए, थ्री का बी एंड यहाँ पे देखो तीन मार्क्स का एक क्वेश्चन है जो है क्वेश्चन नंबर फाइव, ठीक है। मतलब ये सारे क्वेश्चन में तीन तीन मार्क्स के क्वेश्चन आने वाले हैं, बट क्वेश्चन ये है कि कौन सा क्वेश्चन है जो थ्री मार्क्स का आने के चांसेस है, ठीक है। तो मैं आपको यहाँ पे एक्सप्लेन करता हूं, पर ये देखिए कितने मार्क्स का बनने वाला है, ये थ्री मार्क्स और ये छह, मतलब ये होगा नाइन टेन इलेवन ट्वेल्व, मतलब पूरे बारह मार्क्स का क्वेश्चन मैं आपको बताने जा रहा हूं जो तीन मार्क्स में फंसते हैं। ये मैं नहीं बोल रहा हूं, ये, ये पूरा आप देख लीजिए। अगर मैं बता रहा हूं तो मैं दस से बारह साल के एक्सपीरियंस के बेस पे बता रहा हूं कि ऐसे क्वेश्चन आएंगे। ध्यान देना, फोकस करना है। सबसे पहले ग्राफिकल मेथड, कोई बड़ी बात तो है नहीं। पहला chapter graphical method, question solve कर लो, वैल्यू पुट कर लो, फटाफट दो ग्राफ बना लो, क्लियर है ना। दो लाइन बनाए, इंटरसेक्टिंग पॉइंट लिया, एक्स और वाई निकल गया। बट सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, पूरे तीन मार्क्स लेने के लिए आपको क्या करना होगा, क्लीन नीट प्रॉपर बनाना होगा, स्केल कंस्ट्रक्शन पूरा प्रॉपर करना होगा, तभी आपको तीन मार्क्स मिलेंगे। नहीं तो तीन मार्क्स की जगह भले आपके लाइन सही है बट आपका वहां पे नीट एंड क्लीन नहीं है, आपका कोऑर्डिनेट पॉइंट सही है बट प्रॉपर दिख नहीं रहा है, तो समझ जाना तीन की जगह दो मिलना आपका संभव है। ध्यान रखना है चीजों में, इसमें बहुत इंपॉर्टेंट है। ये हो गया ग्राफिकल मेथड और ये हो गया हिस्टोग्राम। ये दोनों ग्राफ पे दोनों आपको प्रॉपर नीट एंड क्लीन करना है, मतलब ये तीन मार्क्स के क्वेश्चन है फिक्स, ठीक है। उसके बाद, उसके बाद एक और देखें, ये चैप्टर नंबर वन का हो गया और ये चैप्टर नंबर कौन सा हो गया, सिक्स का हो गया, लास्ट वाला है ना, ये लास्ट चैप्टर का हो गया। अब यहां पे completing of formula method chapter number two का देखो, फैक्टराइजेशन मेथड मैंने आपको बता दिया था दो मार्क्स में आने वाला है। यहां पे तीन मार्क्स में या तो कंप्लीटिंग आएगा या तो फॉर्मूला आएगा। अब मैं जब बोल रहा हूं या या या, मतलब कौन सा या, करना क्या है, फॉर्मूला करना है क्या कंप्लीटिंग करना है, दोनों करना है। कोई भी आ सकता है बच्चों, आपको सॉल्व दोनों करना है, दोनों का यूज करना है आपको, क्योंकि फॉर्मूला मेथड में यूज कहां पे होगा, डिस्क्रिमिनेंट में होने वाला है। याद रखना, मैंने आपको चीजें बताया था, लास्ट लॉक जाते जाते सर्ड्स के क्वेश्चन उसको उठाकर प्रैक्टिस करो, सर्ड्स कैसे सॉल्व करना है वो प्रैक्टिस करो, बाकी चीज आपको आ जाएगी। कंप्लीटिंग में आपको, हालांकि बहुत से बच्चे कंप्लीटिंग छोड़ देते, बोलते नहीं मैं फॉर्मूला पे ध्यान देता हूँ, बाद में कंप्लीटिंग उन्हें फंसा देता है। इसलिए कंप्लीटिंग के क्वेश्चन सॉल्व करना मत भूलना। वर्ड्स प्रॉब्लम, सेकेंड चैप्टर का वर्ड्स प्रॉब्लम, बहुत से क्वेश्चन है जो मैंने आपको हमेशा हाईलाइट किए कि ये क्वेश्चन करो बच्चों, ये क्वेश्चन करो, ये क्वेश्चन मैंने आपको टेस्ट सीरीज में दिया था, उस पर ध्यान दो, वर्ड्स प्रॉब्लम कंप्लीट कर दो, तीन मार्क्स पक्के उसी में से आएंगे, कोई तो कंसेप्ट वही रहेगा। हाँ, मैं आपको ये नहीं बोल रहा हूं कि सर हर क्वेश्चन बाहर से आएगा, नहीं नहीं बच्चों, क्वेश्चन आपके टेक्स्ट बुक में से ही आएंगे। अगर थोड़े से अगर टेक्स्ट बुक में नहीं आते तो वैल्यू थोड़ी चेंज होती है, पूरा का पूरा 99% कंसेप्ट सेम है, पूरा 99 छोड़ो 100% ले लो, सेम है, ठीक है। ट्रिकी वर्ड्स प्रॉब्लम, इसमें बच्चे कंफ्यूज हो जाएंगे। देखो मैं लिख के देता हूं, ट्रिकी वर्ड प्रॉब्लम में आप देखो एक बार एसेंट से रिलेटेड क्वेश्चन कही है, जैसे कॉन्सेक्यूटिव टर्म्स हो गए, ठीक है, ये वर्ड्स प्रॉब्लम हो गए। उसके बाद एसएन में ऐसे क्वेश्चन होते हैं जैसे T nine is equal to zero, show that करो, है ना, आपने देखा ऐसे क्वेश्चन है। जो क्वेश्चन प्रॉब्लम सेट में थर्ड क्वेश्चन है, थर्ड, uh, एक्सरसाइज है, थर्ड एक्सरसाइज, थर्ड चैप्टर का प्रॉब्लम सेट जो है उसमें जाके एसएन से रिलेटेड क्वेश्चन आप सॉल्व करो, तीन मार्क्स फंसेंगे ही फंसेंगे ही फंसे। ऐसा ना हो कि आप सब सॉल्व करो इसको भूल जाए और वहां पे आ जाए और आपके पास कुछ ऑप्शन ही ना हो। तो भैया सॉल्व करना है, यहां आ सकता है और यहां आ सकता है और यहां आ सकता है, कहीं तो कहीं फंसेगा, आपको प्रॉपरली सॉल्व करना है। रेट ऑफ रिटर्न बताने की जरूरत नहीं है, कई बार बोला है रेट ऑफ रिटर्न पे क्वेश्चन पे ध्यान दो, बहुत ध्यान देने वाला क्वेश्चन है। रेट ऑफ रिटर्न पे क्वेश्चन आएगा आएगा और कुछ ऑप्शन नहीं है। थर्ड चैप्टर का वर्ड प्रॉब्लम, ओके, बहुत सारे क्वेश्चन थर्ड चैप्टर में देखा जाए तो कि इतना इनकम दे, बाबू भाई वाला क्वेश्चन, the man वाला क्वेश्चन, प्लांट वाला क्वेश्चन, ट्रायंगल वाला क्वेश्चन, अरे उठा लो, उठा के सॉल्व करना स्टार्ट करो बच्चों। मतलब मैंने यहाँ पे पूरे सात टाइप के क्वेश्चन आपको बताया, कितने मार्क्स लेने के लिए, पूरे बारह मार्क्स लेने के लिए। समझ रहे हो उसकी वैल्यू क्या है बारह मार्क्स की। आप जब भी सॉल्व करने बैठो, इसके बाद मैं लास्ट में आपको बताऊंगा कैसे पढ़ना, कैसे इस चीज को। आप इस पे फोकस कीजिए, स्क्रीनशॉट निकालिए, लिख के ले लो, उसके बाद प्रैक्टिस करना चालू कर दो, बिना टाइम वेस्ट किए, बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट कर दो, ठीक है। इसके बाद मैं लास्ट क्वेश्चन पे आ रहा हूं, चार मार्क्स का क्वेश्चन। बहुत लोग का क्वेश्चन है कि सर चार मार्क्स के क्वेश्चन कौन से आते हैं, मैं भी नहीं बता सकता हूं, बट मैं आपको हिंट दे सकता हूं कि आप उस टाइप के क्वेश्चन को प्रैक्टिस करना स्टार्ट करें, ठीक है। चलिए बच्चों, मैंने यहाँ पे थर्टी मार्क्स, मतलब थर्टी से लेके थर्टी टू मार्क्स का क्वेश्चन आपको बता चुका हूं, जो इसकी गारंटी मैंने ली थी, ठीक है। अब यहाँ पे बात सिर्फ एट मार्क्स की है, जिसकी गारंटी मैं नहीं लूंगा, बट आपको मैं हिंट देके जरूर जाऊंगा कि इस टाइप के क्वेश्चन जरूर कर लेना और इस टाइप के क्वेश्चन ही आने के चांसेस ज्यादा है। तो हालांकि मैं इसकी गारंटी नहीं ले रहा हूं, बट मैं आपको कम से कम अस्सी परसेंट की गारंटी देता हूं इसी से रिलेटेड क्वेश्चन आ सकते हैं, रिलेटेड, हाँ। बट याद रखना फोर मार्क्स के क्वेश्चन ये बाहर से ही आएंगे, ये आपके टेक्स्ट बुक से रिलेटेड नहीं होते, बहुत कम चांस होते जो टेक्स्ट बुक के क्वेश्चन आते हैं या प्रॉब्लम सेट के क्वेश्चन आते हैं। बट क्वेश्चन तो बच्चा सेम रहता है, बट क्वेश्चन को समझने आपको इंपॉर्टेंट है। कंसेप्ट सेम रहेगा बट क्वेश्चन को आप समझ गए ना तो बाहर के हो या अंदर को, आपको फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। तो ऐसे टाइप के क्वेश्चन को थोड़ा फोकस करो। मैंने यहाँ पे छह टॉपिक निकाला आपके आठ मार्क्स को कवर करने के लिए, मतलब पूरे चालीस के चालीस मार्क्स जो आज का वीडियो देख रहा है पूरे चालीस के चालीस मार्क्स आपको यूँ ही मिल जाएँगे। बट क्या करना है, मेरे बोलने से तो कुछ नहीं होने वाला ना, प्रैक्टिस आपको करना है, आपको मेहनत करनी है। कैसे करनी है वो भी बताता हूँ, ठीक है। पहले इसको देख लेते हैं, चार मार्क्स के क्वेश्चन। सबसे पहला इंपॉर्टेंट स्पीड बेस्ड क्वेश्चन, याद है टाइम और स्पीड के बेस्ड क्वेश्चन था, बोट वाला हो गया, हमीद वाला हो गया, बहुत क्वेश्चन ऐसे थे जो स्पीड टाइप क्वेश्चन थे। करना क्या है, आपको प्रैक्टिस शुरुआत करो। सीबीएसई बोर्ड में कुछ सीबीएसई सीबीएसई बोर्ड के कुछ आप, आप टेक्स्ट बुक लेते हो या आप कहीं से भी निकालिए कि tenth related speed based question, speed और टाइम बेस्ड क्वेश्चन जितना सॉल्व कर सकते हो उतना सॉल्व कीजिए। ये हालाँकि टेंथ के लिए जरूरी नहीं, आगे आपको नेक्स्ट करियर के भी जरूर, जरूरी है, इलेवन ट्वेल्थ में भी आपको इसका यूज हो सकता है। आपको जितना क्वेश्चन आप सॉल्व करोगे उतना आप परफेक्ट बनोगे, उतना आप क्वेश्चन समझने की ताकत बिल्डअप करोगे, राइट। तो आपको स्पीड बेस्ड क्वेश्चन पे ध्यान देना है। ध्यान क्या देना है, सॉल्व करना स्टार्ट करना है, प्रैक्टिस करना स्टार्ट करना है। ये तो मेरा सबसे फेवरेट क्वेश्चन है बच्चों, आप सभी को पता है ब्रोकरेज, फाइनेंशियल प्लानिंग में ब्रोकरेज टाइप के क्वेश्चन जिसमें प्रॉफिट और लॉस भी बताया जाएगा कि हमने ये कंपनी में इतना इन्वेस्टमेंट किया, वो कंपनी में इतना इन्वेस्टमेंट किया, तीसरी कंपनी में इतना इन्वेस्टमेंट किया, इससे इतना प्रॉफिट, उससे इतना प्रॉफिट, इससे इतना प्रॉफिट, बताओ किससे कितना प्रॉफिट है, प्रॉफिट है या लॉस है। ये भी ऐसे टाइप के क्वेश्चन आपको कहां मिलेंगे, प्रॉब्लम सेट में जाके मिलेंगे। ब्रोकरेज, प्रॉफिट लॉस, देखो भूलो मत, आएगा चार मार्क्स का। हालाँकि टेक्स्ट बुक की गारंटी नहीं ले रहा हूं, बट बाहर से भी आएगा तो बाहर से क्या होगा, वैल्यू चेंज होगा, कंसेप्ट सेम है। कंस्ट्रक्ट द वर्ड्स प्रॉब्लम। अभी देखो ये जो वर्ड्स प्रॉब्लम कंस्ट्रक्ट आजकल देख रहा हूं दो तीन साल से काफी बार पूछा जा रहा है कि आपको वर्ड्स प्रॉब्लम कंस्ट्रक्ट करना है, मतलब जैसे वर्ड्स प्रॉब्लम आपको दिया होता है आप वैल्यू निकाल, जैसे एज का क्वेश्चन, राइट। आप देखो एज का क्वेश्चन आता है, आपको खुद से कंस्ट्रक्ट करना है, याद रखो मेरी बात, आपको क्या करना है, खुद से कंस्ट्रक्ट करना है। जैसे हम, हम लोगों ने एज टाइप के काफी क्वेश्चन सॉल्व किए हैं, राइट। मैंने यहाँ पे लिखा भी है कि आपको एज टाइप का क्वेश्चन सॉल्व करना है नेक्स्ट पिछले वाले क्वेश्चन में। बच्चों आपको इस क्वेश्चन में क्या करना है पता है, खुद से कंस्ट्रक्ट करना है और खुद से आंसर निकालना है। याद रखना, खुद से कंस्ट्रक्ट करना है, खुद से आंसर निकालना है। तो आपके टेक्स्ट बुक में जितने भी क्वेश्चन है आप सिर्फ उसका वैल्यू चेंज करके कंस्ट्रक्ट कर लेना, वैल्यू चेंज कर दो, कंस्ट्रक्ट कर लो, जहाँ दस साल है वहाँ पे बारह साल कर लो। तो ऐसे कंस्ट्रक्ट करके आंसर निकालना है, ये आपके चार मार्क्स में जरूर आएगा। एज टाइप क्वेश्चन, हालाँकि यहीं पे लिखा हूँ मैंने एज टाइप क्वेश्चन, आप कंस्ट्रक्ट वही कर लो और एज टाइप के क्वेश्चन प्रैक्टिस भी कर लो, एक तीर से दो निशान हो जाएगा। कंस्ट्रक्ट आ गया तो ठीक है, नहीं आया तो आप एज टाइप के क्वेश्चन प्रैक्टिस कर ही रहो। तो ये क्वेश्चन करना मतलब words problem, words problem, words problem, तो आपके पास ये भी हालांकि वर्ड्स प्रॉब्लम है, तो देखा जाए तो सारे वर्ड्स प्रॉब्लम का खेल खेलना है आपको इस पे। Draw the graph, find the area. यहां पे क्या होगा, आपको दो इक्वेशन दे देंगे और आपको बोले ड्रॉ करो, ठीक है। आपने ड्रॉ किया, आपको वहां पे एक ट्रायंगल या रेक्टेंगल क्रिएट हो जाएगा, कुछ ना कुछ क्रिएट होगा। आप बोलेंगे भैया एक काम कर, अब इसका एरिया निकाल लो। ध्यान दो क्वेश्चन को, अब इसका एरिया निकाल। ऐसे टाइप का क्वेश्चन आप सर्च कीजिए, प्रैक्टिस कीजिए, आपको मिल जाएगा। या तो आप चार पांच साल का क्वेश्चन उठा लीजिए, बहुत सारे क्वेश्चन, उसका आंसर शीट भी उठाइए और आप देखिए ऐसे टाइप के क्वेश्चन कहाँ पे है और उसको कैसे सॉल्व करते हैं। नहीं आया, प्रॉब्लम हुआ, मुझे मेरे पास आ जाओ, मैं आपको बता दूंगा। और problem set star type question, जितने भी प्रॉब्लम सेट में स्टार किए हुए क्वेश्चन है, भूलना मत उसको सॉल्व करना, वही तो क्वेश्चन है जो आपको वहां पे सॉल्व करना आएगा। इसलिए मैं आपको बोल रहा हूं जितने भी स्टार, ये इसको मत भूलना, जितने भी प्रॉब्लम सेट में स्टार टाइप का क्वेश्चन है सॉल्व करो, काला करो पेज, कोई प्रॉब्लम नहीं है, एक दिन की बात है, दो दिन की बात है, रिजल्ट आएगा, सेटिस्फाइड होगा, पूरे के पूरे मार्क्स मिलेंगे, मजा आएगा, ठीक है। तो ये जो चार मार्क्स के क्वेश्चन है इसको आपको सॉल्व करना है बेटा। Speed, brokerage, construct the words problem, age type, draw the graph and all problem set star type question. हालांकि टेक्स्ट बुक के नहीं आएंगे, बट इसी चीज से रिलेटेड होंगे, इसी चीज को आपको प्रैक्टिस करना है। चार मार्क्स पक्के, मतलब टोटल आठ मार्क्स पक्के, इससे भी टोटल चालीस मार्क्स पक्के बच्चों, तो इस पे ध्यान देना। अब मैं आपको बताता हूं कि इसको कैसे आपको प्रैक्टिस करना है। हालांकि आपने सबने लिख लिया है कि कहां पे सॉल्व करना है, प्रैक्टिस कैसे करना है मैं आपको बताता हूं। मैंने यहाँ पे आप सभी को बता दिया कि एक, दो, तीन और चार मार्क्स के क्वेश्चन कौन-कौन से आने वाले हैं, आपको प्रैक्टिस स्टार्ट करनी है। बट यहाँ पे क्वेश्चन ये है कि सर प्रैक्टिस शुरुआत कैसे करें, मतलब अब मैं अगर बुक लेके बैठूं तो मुझे कैसे क्वेश्चन को क्लासीफाइड करके प्रैक्टिस करना है। तो मैं आपको बोलूँ कि सारी चीजें एक साथ मत प्रैक्टिस करो, ठीक है। सबसे पहले आपके पास जो टॉपिक मैंने अभी आपको बताया कि वन मार्क्स से कौन कौन से, दो मार्क्स से कौन कौन से, थ्री मार्क्स से कौन कौन, फोर मार्क्स से कौन कौन से, तो आप इतना एक टाइम डिसाइड कर लो कि आपके पास समझो तीन मा-, तीन घंटे आपने टाइम डिसाइड किया कि तीन घंटे का टाइम है, इसमें मैं पूरे एक एक मार्क के क्वेश्चन सॉल्व करूंगा, या तो दो घंटे में मैं जितने भी एक वन वन मार्क्स के क्वेश्चन जो मैंने बताया वो सारा प्रैक्टिस कर लूंगा। तो ऐसे ही अपना टाइम को पहले देखिए, मैं सबसे पहले एक चीज बोलूंगा, टाइम वेस्ट नहीं करना है, मतलब हर एक मिनट का आपका इंपॉर्टेंट है, राइट। हर मिनट आपके लिए इंपॉर्टेंट है, सुबह शाम इंपॉर्टेंट है, ट्वेंटी फोर आवर्स आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो आपको उसका यूज कैसे करना है, आप दो से तीन घंटा समझ लो कि मुझे वन मार्क्स का क्वेश्चन है, वन मार्क्स का क्वेश्चन खत्म करो, शांत बैठो, थोड़ा सा रिलैक्स हो जाओ। फिर जब दो मार्क्स के क्वेश्चन पे आएंगे फिर थोड़ा रिलैक्स करना है। ऐसे करते करते वन टू थ्री एंड फोर ये प्रॉपरली सॉल्व करना है। एक बुक ले लो और वन मार्क्स से सारे क्वेश्चन सॉल्व करो, सारे। ये होने के बाद फिर वो खत्म करो, फिर वहां पे एक नया स्टार्ट करो दो मार्क्स क्वेश्चन, फिर पूरा सॉल्व करो तीन मार्क्स क्वेश्चन, फिर पूरे सॉल्व करो चार मार्क्स क्वेश्चन सॉल्व कर लो।
ये जब हो जाएगा ना तो ही आपको खुद से बिल्डअप कॉन्फिडेंस हो जाएगा। और ये आपको करना कर, कितने दिन में, ये एक दिन में ही करना है या डेढ़ दिन में करना है बच्चों, ठीक है। एक से डेढ़ दिन आपके पास तीन से चार दिन का छुट्टी है, तो आपको पूरा अलजेब्रा नहीं करना है, आपको पहले ज्योमेट्री करना है, क्योंकि ज्योमेट्री के लिए ज्यादा टाइम नहीं है आपको ऑफ। तो ज्योमेट्री पहले कर दो, एक से डेढ़ दिन ज्योमेट्री को दो, उसके बाद बाकी वो टाइम आपको अलजेब्रा को दो। तो अभी फिलहाल आप ज्योमेट्री करेंगे, जैसा आपका स्टार्टिंग से छुट्टी स्टार्ट होता है, आप ज्योमेट्री करो एक से डेढ़ दिन, उसके बाद अलजेब्रा की तैयारी शुरुआत कर दो। आप मेरी बात को समझ रहे हो मैं किसके बारे में बात कर रहा हूँ, क्योंकि अलजेब्रा के बाद आपका three to four days holiday बीच में, ज्योमेट्री के लिए नहीं है ज्यादा, ज्योमेट्री शायद एक आध दिन होगा, एक या दो दिन होगा, मुझे नहीं मालूम जितना होगा, बट वो टाइम का हम पूरा चार दिन पूरा अलजेब्रा के लिए यूज नहीं करेंगे। स्टार्टिंग के डेढ़ दिन या दो दिन अलजेब्रा, उसके बाद ज्योमेट्री, फिर उसके बाद अलजेब्रा, ठीक है। तो ये करने के बाद आपके अभी जो मैंने टॉपिक दिया उससे रिलेटेड क्वेश्चन तो करो, मतलब इससे देखो, हालांकि पूरे मार्क्स से क्वेश्चन मैंने बता दिया है, बट इतना भी ओवर कॉन्फिडेंट नहीं हो जाना है कि मैं बाहर का क्वेश्चन सॉल्व ही नहीं करूंगा, वो भी सॉल्व करो। आपके दो तीन साल, पिछले दो तीन साल के जो भी क्वेश्चन पेपर उसको सॉल्व करो, उसी से क्वेश्चन उठा लो। हालांकि या प्रॉब्लम जितना हमने टेस्ट सीरीज लिया, जितना हमने टेस्ट लिया, वो क्वेश्चन देखो आपने कहाँ कहाँ गलती किया, किस जगह पे मेरी गलती हुई है, उस पर प्रैक्टिस करो, फोकस करो, ठीक है बच्चों। तो I hope आप मेरी बात समझ रहे हो, मैं ज्यादा इसमें टाइम वेस्ट नहीं करूंगा। आपको खुद को पता है कि मुझे कैसे तैयारी करनी है, क्योंकि ईयर पूरा खत्म हो चुका है, सारी बात हो चुकी है इसके बारे में, प्लानिंग प्लॉटिंग आप ही को करना, मैंने आपको पूरा ब्यौरा दे दिया है, ठीक है। और सारी चीज आपको बता दें कि कैसे प्रैक्टिस करना है। और जब आप एग्जाम जाने जाओगे, जाने के दो तीन घंटे, तीन चार घ-, तीन चार, तीन चार घंटे पहले आप जो प्रैक्टिस को एक, एक बार देख लेना, ठीक है। और एग्जाम हॉल में जैसे ही आप एग्जाम आप पेपर आता है, क्वेश्चन पेपर आपके पास आता है, तो सबसे पहले वो क्वेश्चन सॉल्व करना स्टार्ट करो जो आपको आता है, सबसे पहले वो सॉल्व करो। एक बार आता है वो आपने कर लिया ना प्रॉपर, फिर आपको सोचने का टाइम मिलेगा, गड़बड़ नहीं करना है। थ्री टू फोर मार्क्स वाले क्वेश्चन में गड़बड़ नहीं करना, सोचो आराम से, फिर उसका सॉल्व करना स्टार्ट करो। पहले आने के बाद वो क्वेश्चन सॉल्व करो जो आपको हालांकि फटाफट आ जाए, मतलब आप अपना टाइम सेव कर लो, ठीक है। मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट डे नेक्स्ट वीडियो के साथ, और हालांकि आप इस पर ध्यान देंगे इतना मुझे विश्वास है। चलिए बाय बाय।